सफलता एक्सप्रेस में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि अब आगे आपका एग्जाम या तो LMRC JE पहले देखने को मिलेगा या तो DDA JE, या तो फिर हो सकता है आपका यूपी आर JE। उसी कड़ी में हम लोग आपस में मिलकर साथ में तैयारी करेंगे। तो एक मैंने सीरीज़ चलाई हुई है जिसमें हम लोग क्या करेंगे, चा-, तीन से चार सब्जेक्ट के कुछ क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो आपको डेली क्लास मिलने वाली है। अगर आप सभी का सपोर्ट और अच्छा बना रहा तो क्लासेस कंटिन्यू बेसिस में मिलेंगी। इसमें अंदर अगर हम करेंगे क्या कि तीन से चार सब्जेक्ट, देखो होता क्या है कि यार civil engginerring इतना बड़ा सब्जेक्ट है ना कि अगर आप कहीं भी पढ़ते हो, चाहे यूट्यूब पे या अपने आप से पढ़ते हो, तो दिन भर में आप एक ही सब्जेक्ट रिवाइज कर पाते होगे, या हो सकता है एक सब्जेक्ट का कुछ पार्ट ही रिवाइज कर पाते हो। तो मैं सोच रहा हूँ कि कुछ ऐसा प्लान किया जाए कि दि-, एक दिन में कम से कम तीन से चार सब्जेक्ट को तो टच किया ही जाए। मतलब, अ, मतलब टच करने मतलब क्या है कि जैसे कि कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो उनको हम लोग रिवाइज कर लिया करेंगे। बाकी आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं किस तरीके से पढ़ाई किया जाए। हम लोग साथ में मिलकर पढ़ाई करेंगे और एक दिन सिलेक्शन ज़रूर लेकर हम लोग पीछे हटेंगे। सिलेक्शन के बिना हम लोग अपने मंजिल को पाए बिना हम वापस नहीं लौटने वाले हैं। तो आप सभी के साथ गुजारिश यही है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ठीक ऐसी वीडियोज़ को प्राप्त करने के लिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जैसा कि <clears throat> कहा यहाँ पे लिखा हुआ है कि तानों की भट्टी में तपा आदमी, ये वही बात समझ सकता है जो आजकल भैया ताना सुन रहा होगा। तानों की भट्टी में तपा आदमी राख नहीं सोना ही बनता है। तो आप लोगों को लोगों की बातों से परेशान नहीं होना है, आप एक दिन ज़रूर सोना बन के निकलेंगे, राख नहीं बनेंगे। राख आपको नहीं बनना है, गोल्ड बन के निकलना है कि लोग बाद में कहें हाँ यार मुझे तो पता था कि बंदा या बंदी ज़रूर एक दिन सिलेक्शन लेगा। आगे बढ़ते हैं। देखो पहला क्वेश्चन है जो कि स्ट्रक्चर का क्वेश्चन है, आपको परेशान नहीं होना है क्वेश्चन को देखकर। पहला क्वेश्चन आपका है कि the equivalent length of column of length L having both the end fix. देखो इस टॉपिक से स्ट्रक्चर का ये जो टॉपिक है यहाँ से एक क्वेश्चन तो बनता ही बनता है। तो आज इस क्वेश्चन को जहन में रख लेना है और आने वाले एग्जाम में कभी भी इसको गलत नहीं होने देना। देखो इसके चार कंडीशन है। पहली देखो इसमें पूछता है कि हमेशा वो एल इफेक्टिव ही पूछता है। तो कंडीशन पढ़ो, कंडीशन कह रहा है कि कॉलम ऑफ लेंथ एल बताना है हैविंग बोथ एंड फिक्स, मतलब अगर आपको कोई एक कॉलम है और कॉलम दोनों सिरों पे क्या है फिक्स कर दिया जाए, क्या कर दिया गया दोनों सिरों पे फिक्स कर दिया गया कॉलम को। तो अगर कॉलम दोनों सिरों पे फिक्स हो जाएगा तो इस केस में जो इसमें बकलिंग होगी कुछ इस तरीके से बकलिंग होगी, और जो ये इफेक्टिव निकल के आती है वो तुम्हारी ये एल इफेक्टिव निकल के आती है। तो इस केस में क्या होता है, एल इफेक्टिव आपकी एल इफेक्टिव जो आपकी होती है वो जो आपकी कॉलम की लेंथ एल होती है उसका बाई टू होती है। तो एल बाई टू आपको देखने को मिलती है। ऑप्शन नंबर इसका जो करेक्ट आंसर होगा तो आप सभी को पता है कि थ्री तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। पर आपको इतने से काम नहीं चलने वाला, आपको यहाँ पे चार चीज़ें और आपको ध्यान रखनी है। पहली चीज़ क्या रखनी है, तो यहाँ तो कह रहा है कॉलम दोनों सिरों पे क्या हो जाए फिक्स हो जाए।
तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे कॉलम की चार कंडीशन होती हैं, ठीक है। तो चार कंडीशन में से हम चारों कंडीशन यहाँ डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि हाँ वो कौन सी ऐसी कंडीशन होती हैं। सबसे पहली कंडीशन मान लो हमने एक डिस्कस कर दिया। दूसरे मान लीजिए कॉलम अगर हो जाए तुम्हारा एक सिरे पे फिक्स कर दिया जाए और कॉलम का दूसरे सिरे को फ्री कर दिया जाए, तो मतलब इसमें जो बकलिंग होगी कुछ इस तरीके से बकलिंग होती है यहाँ नीचे तक। तो यहाँ इस केस में जो है एल इफेक्टिव निकल के आता है वो आपका टू एल के निकल के आता है। क्या होता है, टू एल के बराबर निकल के आता है। अगर एक कंडीशन कहता है, दूसरी कंडीशन हो गई, फिर तीसरी कंडीशन ये कहती है कि अगर कॉलम एक सिरे पे फिक्स कर दिया जाए और दूसरे सिरे पे यहाँ पे हिंज कर दिया जाए, तो इस केस में जो एल इफेक्टिव निकल के आता है इसमें बकलिंग कुछ इस तरीके से होती है, ठीक है। तो इस केस में जो आपकी एल इफेक्टिव होती है वो आपका एल बाई रूट टू के बराबर होती है, ठीक, इसको ध्यान रखना है। अब कॉलम के दोनों सिरे को हिंज कर दिया जाए, ठीक है, इस केस में क्या होता है कि एल इफेक्टिव जो आपका होता है वो आपके एल के बराबर होता है। तो ये चार कंडीशन है, इन्हीं चारों कंडीशन से क्वेश्चन आपका पूछता है एग्जाम में। तो आपको ये चारों कंडीशन को बिल्कुल ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ से आपको पता है एक नंबर यहाँ से आने वाला है। तो चार कंडीशन है जहाँ पे अगर आपको याद ना होता हो, जहाँ पे आप पढ़ाई करते हो वहाँ पे सामने जो है जो है लिख कर इसको टांग दीजिए। ये कंफ्यूज कंफ्यूज बहुत करता है कि एल बाई रूट का टू कब होगा, एल बाई टू कब होगा, या टू एल कब होगा, या एल इफेक्टिव एल कब होगा। तो इसको लिख करके और चिपका दीजिए और सुबह शाम एक बार दो बार देखोगे तो ये तुम्हारा टॉपिक क्लियर हो जाए। क्योंकि यार मैं नहीं चाहता अगर यहाँ से एक क्वेश्चन आए तो आप लोग गलत करके, क्योंकि ये क्वेश्चन जो होगा सब लोग सही करके आएंगे। अगर आप इस क्वेश्चन को गलत करके आ रहे हो तो आप समझिए कितने पीछे चले जाओगे सिलेक्शन से। तो इस क्वेश्चन को आपको नहीं छोड़ के जाना है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आपका कि shear stress is dash stress, मतलब जो शियर स्ट्रेस आपका होता है वो एक प्रकार का बेंडिंग स्ट्रेस होता है, टेंजेंशियल होता है कि नॉर्मल होता है, प्रूफ होता है। तो आपको हम बता दूं जो शियर स्ट्रेस इंड्यूस होता है किसी बॉडी के अंदर, मान लो ये आपकी बॉडी है, ठीक है, अगर इसके अंदर शियर स्ट्रेस इंड्यूस होगा तो ये क्या होता है, इसे टेंजेंशियली काम करता है। आपने देखा होगा ऐसे काम करता है, इसके सरफेस के ऐसे परपेंडिकुलर नहीं काम करता, इसके मतलब स्पर्श करता हुआ काम करता है। तो ये बेंडिंग होता है, गलत बात है। नॉर्मल भी नहीं होता, प्रूफ नहीं होता। ये क्या होता है, टेंजेंशियल प्रकार से होता है। ये क्या करता है, बॉडी के संपर्क करके हुए जाता है, ऐसे मतलब कि स्पर्श करते हुए जाता है, ऐसे लगता है। तो ये शियर स्ट्रेस प्रकार का टेंजेंशियल स्ट्रेस होता है, इसको आपको ध्यान रखना। नॉर्मल सा क्वेश्चन था, कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है the slope of bending moment diagram give, जो हमको बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का स्लोप होता है वो हमको क्या देता है, tensile force, shear force, option number तीन कंप्रेसिव फोर्स, ऑप्शन नंबर चार कपल। तो आपको आराम से इस क्वेश्चन का जवाब देना है कि जो slope of bending moment diagram होता है वो हमको क्या देता है, टेंसाइल फोर्स को देता है, शियर फोर्स को देता है, कंप्रेसिव फोर्स को देता है, आपके कपल को देता है।
देखो यहाँ पे आपने एक दो चीज़ें पढ़ी होंगी। एक आपने पढ़ा होगा D M by D X. तो D M by D X क्या होता है, ये बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का जो स्लोप होता है हमको, वो हमको क्या देता है, वो हमको शियर फोर्स के बराबर देता है। क्या देता है, हमको शियर फोर्स दे देता है। <clears throat> और आपने एक पढ़ा होगा D V by D X या D F by D X या D F by D X पढ़ा होगा। जो शियर फोर्स का डायग्राम होता है वो हमको क्या देता है, लोडिंग इंटेंसिटी देता है। क्या देता है हमको, लोडिंग इंटेंसिटी निकाल कर देता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का जो स्लोप होता है वो हमको क्या देता है, तो हमको शियर फोर्स देता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो इसका हो जाएगा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। और जो अगर यही पूछा होता है कि स्लोप ऑफ जो आपका शियर फोर्स डायग्राम होता है वो हमको लोडिंग इंटेंसिटी निकाल के देता है, तो उसके लिए आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाता है लोडिंग इंटेंसिटी। पर यहाँ पे पूछा है बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का, तो आपका जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम होता है वो हमको क्या देता है, शियर फोर्स को निकाल को देता है। ऑप्शन नंबर सेकंड इस क्वेश्चन का जो होगा राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ में। <clears throat> यहाँ से भी आपके एग्जाम में, आप किसी भी एग्जाम को उठा के देखोगे तो यहाँ से एक क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो हम नहीं चाहते कि आप लोग यहाँ से क्वेश्चन को गलती करो। देखो देखो यहाँ पे तीन से चार फार्मूले हैं, उन सारे फार्मूलों को हम लोग पहले पढ़ेंगे और उसके बाद हम इस क्वेश्चन का जवाब देंगे। देखो आपने सबसे पहला एक फार्मूला यहाँ पढ़ा होगा, यहाँ पे चार अननोन होते हैं। एक होता है आपका यंग मॉडुलस ई, एक होता है आपका शियर मॉडुलस जी, एक होता है आपका बल्क मॉडुलस के और एक होता है आपका म्यू। तो इन चारों में एक रिलेशन जो निकल के आता है वो हम आपको साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला रिलेशन जो यहाँ पे निकल के आता है वो होता है E is equal to E is equal to two G और ब्रैकेट में वन प्लस का म्यू। और आपको बता दें कि म्यू जो होता है वो म्यू बराबर वन बाई एम भी होता है। क्या होता है, वन बाई एम होता है। तो E is equal to two G और यहाँ पे रखोगे one plus one by M, तो क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा E is equal to two G M plus one M हो जाएगा। अगर हम यहाँ से जी का मान निकालें तो जी के क्रम में लिख सकते हैं इसको कि G is equal to E into M, M यहाँ मल्टीप्लाई हो गया और divide by two M plus one, तो एम के पदों में भी और आपका जो है इसके पदों में भी हो गया। तो ये आपका फार्मूला बन के आता है। तो इसको आपको ध्यान रखना है कि E is equal to two G one plus mu तो होता ही होता है, प्लस आपका G is equal to E into M upon two M plus one भी होता है। तो एक फार्मूला तो आपका ये बनता है, ठीक है। अब दूसरे फार्मूले की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। दूसरा फार्मूला आपका क्या कहता है, आपने इसको पढ़ा होगा पर ध्यान रखना है, ई इज इक्वल टू आपने पढ़ा होगा E is equal to three K one minus का टू म्यू, आपने ये तो पढ़ा ही होगा। अगर हम यहाँ पर म्यू की जगह पे वन बाई एम रख दें, रखेंगे तो हो जाएगा E is equal to three K one minus के टू बाई एम हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, E is is equal to three K M minus two divide by K M यहाँ हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा भाई। अब यहाँ पर हमको के की वैल्यू निकालनी है तो एम के इज इक्वल टू हो जाएगा M into E divide by three M minus two, ये हो जाएगा। तो आपको एक इक्वेशन ये भी याद रखना है कि K is equal to M into E divide by three M minus two. तो आपने देखा यहाँ पे दो चीज़ें हमने यहाँ पे डिस्कस की, एक हमने डिस्कस किया E is equal to two G one plus mu और एक डिस्कस किया E is equal to three K one minus two mu. तो यहाँ पे एक और रिलेशन है, उसको भी लगे हाथ याद रख लीजिएगा। <clears throat> वो ये है कि ई इज इक्वल टू या म्यू इज इक्वल टू होता है mu is equal to three K minus two G divide by six K plus का टू जी। तो ये आपका होता है एक इक्वेशन, ये भी आपको ध्यान रखना है कि mu is equal to three K minus two G upon six K plus two G होता है। और एक और इक्वेशन निकल के यहाँ से आती है E is equal to nine K G divide by three K plus G. तो एक इक्वेशन ये निकल के आती है। तो ये चार इक्वेशन हैं और चारों इक्वेशन से आपके एग्जाम में कभी तो फार्मूला के बेस पर, कभी तो आपके न्यूमेरिकल के बेस पर, कभी कैसे तो कभी कैसे, तो यहाँ से क्वेश्चन आपका बनता है। तो जैसे अब यही क्वेश्चन आप देख लीजिए, यहाँ पे आपको पता है कि हमको बल्क मॉडुलस के और यंग मॉडुलस, अ, यंग मॉडुलस ए के बीच में आपने नॉर्मल सा फार्मूला ये याद रखा होगा कि ए इज इक्वल टू होता है आपका थ्री के वन माइनस के टू म्यू, पर यहाँ पे पॉइजन रेशियो जो म्यू आपका है उसको वन बाई एम के रूप में निरू-, निरूपित कर दिया है। जब म्यू को आप वन बाई एम लिखोगे तो ये हो जाएगा आपका थ्री के और वन माइनस के टू बाई एम, इसको सॉल्व करोगे तो हो जाएगा M minus two divide by M, bracket में यहाँ पे थ्री के और यहाँ पे आपका ई आ जाएगा। लेकिन ई के पदों में ना दे करके यहाँ पे के के पदों में दिया। जब के इज इक्वल टू लिखोगे, के इज इक्वल टू हो जाएगा M into E divide by three M minus two.
आपने देखो यहाँ पे देखा भी होगा, हमने यहाँ पे डिस्कस भी किया था इस वाले फार्मूले को। ये देखो कि आपका ये वाला तो होता ही है is equal to three K one minus two mu, पर के के पदों में अगर आपकी वैल्यू लिखनी हो तो इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं कि K is equal to M into E upon three M minus two. आप देखो यहाँ पे तो ये वाला ऑप्शन आ रहा है K is equal to M into E divide by three M minus two. Option number D is the इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो आपको ये चारों फार्मूले बिल्कुल एकदम कंठस्थ रखने हैं। जहाँ कहीं भी आप बैठ के पढ़ाई करते हो तो उसके सामने इसको आप चस्पा कर लीजिएगा, बिल्कुल चिपका लीजिए और दिलो दिमाग में इसको बैठा लीजिए कि यहाँ से अगर क्वेश्चन आएगा तो आपको गलत नहीं करना है। देखो सिलेक्शन जो होता है ना, ऐसे क्वेश्चनों से ही, हम नहीं कहेंगे कि ऐसे क्वेश्चनों से होता है। देखो ऐसे क्वेश्चन क्या होते हैं, हम लोग गौर फिक्र नहीं करते हैं और एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। तो जो बंदा इस क्वेश्चन को सही करके आता है तो वो तो भैया सही है, लेकिन मान लो कभी-कभी कंडीशन ऐसी बन जाती है, सिचुएशन ऐसी ख़राब हो जाती है कि पेपर का लेवल कुछ अलग पूछ दिया, उस कंडीशन में आपने ऐसे क्वेश्चन को गलत कर दिए तो क्या होगा कि आपके वहाँ पे सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। आपको लगेगा यार ये ऐसे क्वेश्चन हमसे गलत नहीं होगा, लेकिन ऐसे क्वेश्चन वहाँ जल्दबाजी में गलत होते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इजी टू मॉडरेट, जो क्वेश्चन आपके इजी हैं उनको भी नहीं छोड़ेंगे। होता क्या है कि हम लोग <clears throat> बहुत ई एस सी लेवल के क्वेश्चन करते हैं, बहुत बड़े बड़े लेवल करते हैं क्वेश्चन, और एग्ज़ाम हॉल में कभी-कभी वैसे क्वेश्चन तो आते हैं, नो डाउट आए तो आएगा ही, पर हमेशा सब का सब टफ नहीं आता है। अभी आप एस एस सी जी का जो एग्ज़ाम हुआ है उसको उठा के देखिए, अब आप अपने दिमाग से, ठंडे दिमाग से देखेंगे तो लगभग 70 से 60 क्वेश्चन आप आराम से बना लोगे। वहाँ एग्ज़ाम में क्या होता है, प्रेशर होता है। तो उन्हीं बातों को हमको समझना है कि हमको जो हमारे इजी क्वेश्चन है उनको भी हमें नहीं छोड़ना है, जो हमारे टफ क्वेश्चन है उनको भी हमें नहीं छोड़ना है, हमको सब कुछ लेके चलना है। अगला क्वेश्चन है <clears throat> कि horizontal angle between the true meridian and a line is called. देखो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल एंगल की वैल्यू बताना है ट्रू मेरिडियन और एक लाइन के बीच में। तो आप सभी को पता ही है कि आपका जो आपका जो ट्रू मेरिडियन होता है ये होता है, ठीक है। अगर ट्रू मेरिडियन से कोई लाइन जो एंगल बनाती है, ठीक है, ट्रू मेरिडियन से अगर कोई लाइन कोई एंगल बनाती है तो उस लाइन को, ये आपकी जो लाइन है तो वो जो एंगल होता है उस लाइन के लिए ट्रू बेयरिंग होता है। क्या होता है? ट्रू बेयरिंग होता है। अगर हम आपसे कहें कि मैग्नेटिक मेरिडियन, यहाँ पे मान लो आपका क्या है, मैग्नेटिक मेरिडियन है, और कोई लाइन जो एंगल बनाती है तो वो क्या होती है, वो आपकी मैग्नेटिक बेयरिंग होती है, ठीक है, बेयरिंग होती है जो लाइन बनाती है। अगर कोई आपकी ट्रू मेरिडियन है, और वहाँ से कोई लाइन अगर एंगल बना रही है तो आपका जो एंगल बनेगा वो आपका क्या होगा, वो आपका होगा ट्रू बेयरिंग होगा। तो इसी प्रकार से अगर वो पूछा है ट्रू मेरिडियन से कोई लाइन अगर एंगल बना रही है उसको हम लोग ट्रू बेयरिंग कहेंगे। तो ऑप्शन में देखो ट्रू बेयरिंग है कहीं पे, कहीं नहीं है ट्रू बेयरिंग। तो उसी ट्रू बेयरिंग को हम लोग क्या कहते हैं, एजीम्यूथ कहते हैं। क्या कहते हैं भैया, एजीम्यूथ कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो पहला होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। देखो इसमें लोगों को डिक्लिनेशन में और यहाँ पे चार पाँच छः बातें हैं उनको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं जो बहुत लोगों को बहुत डिस्टर्ब करती हैं। जैसे कि अगर हम आपसे पूछें कि एक तो होता है डिक्लिनेशन, तो भैया डिक्लिनेशन क्या होता है, आप लोग बताने की कोशिश करिए कि डिक्लिनेशन क्या होता है। डिक्लिनेशन कहता है कि अगर आपका कोई ये ट्रू मेरिडियन है, ठीक है, हमेशा ट्रू नॉर्थ होता है, ट्रू मेरिडियन और मैग्नेटिक मेरिडियन के बीच में जो एंगल होता है या इनके बीच में जो एंगल बनता है वो चाहे ईस्ट में बने चाहे आपका वेस्ट में बने, तो ये जो एंगल होता है इसी एंगल को हम लोग डिक्लिनेशन कहते हैं। अगर ये ईस्ट की तरफ है तो पॉजिटिव और ये वेस्ट की तरफ है तो क्या होता है, निगेटिव होता है। तो ट्रू मेरिडियन और मैग्नेटिक मेरिडियन के बीच का जो एंगल होता है वो एंगल ही आपका क्या कहलाता है, डिक्लिनेशन कहलाता है। अब यहाँ डिक्लिनेशन से क्वेश्चन दो पॉइंट निकल के आता है। एक आपने सुना होगा, बारह क्वेश्चन आपको देखने को ये मिलता है, आपने सुना होगा, एक ने सुना होगा आइसोगोनिक और एक सुना होगा आइसोक्लिनिक। एक होता है आपका एगोनिक, एक होता है आपका एक्लिनिक। तो देखो जो आइसोगोनिक और आइसोक्लिनिक ये लाइन हो जो होती है, अगर, अगर आपसे कहा जाए कि जो सेम डिक्लिनेशन होता है, मतलब सेम डिक्लिनेशन वाले पॉइंटों को मिलाने वाली जो रेखा होती है वो आपकी होती है आइसोगोनिक, ठीक है। और आइसोक्लिनिक या हम लोग कहते हैं एगोनिक जो होती है आपकी, और एगोनिक जो होती है, आइसोगोनिक और एगोनिक जो आपकी होती है। आइसोगोनिक मतलब क्या होगा कि सेम डिक्लिनेशन वाले पॉइंट को मिलाने वाली रेखा को हम लोग आइसोगोनिक कहते हैं, और जहाँ पे जीरो डिक्लिनेशन होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं एगोनिक लाइन। और जो आइसोक्लिनिक होती है तो एक होता है डिप, डिप, डिप क्या होता है, जो चुंबकीय सुई होती है ना, तो चुंबकीय सुई जो अपने अक्ष से थोड़ा झुक जाती है, तो वो जो आपका होता है वो आपका डिप कहलाता है। तो डिक्लिनेशन और डिप में डिफरेंस होता है। तो अगर सेम डिप वाले पॉइंट को मिलाने लिए कोई अगर रेखा बन रही होगी तो वहाँ पे होगा आइसोक्लिनिक, अगर जीरो डिप वाली कोई अगर रेखा बन रही होगी उसको हम लोग एक्लिनिक कहेंगे। तो ये चार पॉइंट हैं, इनको भी जहन में रखना क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो सर्वेइंग का ये यहाँ से क्वेश्चन आपको न्यूमेरिकल बेस से भी मिल सकता है, ठीक है, और यहाँ से आपको जो क्वेश्चन है वो आपको जो है थ्योरी बेस से भी मिल सकता है। तो यहाँ से क्वेश्चन आपके बनते हैं। इस टॉपिक को आपको पढ़ना है, बिल्कुल अच्छे से पढ़ना है। इस पे जो क्वेश्चन बनते हैं मैं उनको भी डिस्कस करूँगा नेक्स्ट वीडियोस में, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपका अगर बनेगा तो आप यहाँ से गलती करके ना जाओ।
तो ये हो गया डिक्लिनेशन का वाला पॉइंट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे हमारे पास अब सर्वेइंग का क्वेश्चन शुरू हो रहा है। यहाँ पे हम बात करेंगे the unit of representative fraction in engineering drawing. Engineering drawing का जो आपका रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन होता है आर एफ, उसकी यूनिट क्या होती है। तो आपके साथ हम डिस्कस करेंगे कि यहाँ पे जो आर एफ लिखा है उस आर एफ का मतलब क्या होता है। इसका तो फुल फॉर्म आपने पढ़ ही लिया कि रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, पर ये एक्चुअली में होता क्या है, ये आपका होता है मैप डिस्टेंस डिवाइड बाई का ग्राउंड डिस्टेंस। क्या होता है, ग्राउंड डिस्टेंस होता है। सपोज अगर आपने ग्राउंड पे 10 किलोमीटर की दूरी नापी तो क्या 10 किलोमीटर की डिस्टेंस को हूबहू मैप में हम लोग दिखा सकते हैं? नहीं दिखा सकते, क्योंकि मैप बहुत छोटा चीज़ होता है और ग्राउंड की डिस्टेंस को तो ग्राउंड की जो डिस्टेंस है उसको मैप के डिस्टेंस पर रिप्रेजेंट करना ही आपका रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन होता है। तो हम लोग वहाँ पे एक स्केल मान लेते हैं कि भाई अगर हमने ग्राउंड पे 10 किलोमीटर की दूरी नापी तो वो एक्चुअली में जो आपकी होगी 10 किलोमीटर होगी, पर उसको हम मान लेते हैं कि 1 सेंटीमीटर होगी। तो हम लोग क्या 1 सेंटीमीटर को आराम से मैप पे दिखा सकते हैं? बिल्कुल दिखा सकते हैं। तो 1 सेंटीमीटर बराबर 10 किलोमीटर हमने नाप लिया। तो लिख, इसको लिखेंगे, इसको किस तरीके से लिखेंगे, इसको लिखेंगे हम लोग इस तरीके से कि 1 सेंटीमीटर डिवाइड बाई 10 किलोमीटर, ठीक है। तो ये हो गई आपकी मैप की डिस्टेंस। अगर मैप में हमने 1 सेंटीमीटर चला तो हम ये जानेंगे कि ये जो 1 सेंटीमीटर मैप डिस्टेंस है एक्चुअली में जो ग्राउंड आपका है वो 10 किलोमीटर लंबा होगा, ठीक। इस बात को ध्यान रखना। तो यहाँ पे पूछा है कि रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन का जो यूनिट होता है क्या होता है, तो इसकी यूनिट में होता था सेंटीमीटर, यहाँ पे किलोमीटर होता है। तो इसको दोनों को हमको सेम डायमेंशन करना पड़ता है। अगर यहाँ सेंटीमीटर है तो नीचे भी, तो 1 किलोमीटर में 1000 मीटर और आपका हो जाएगा 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर से सेंटीमीटर आपका कट जाता है। तो यहाँ पे किसी भी प्रकार की डायमेंशन नहीं निकल के आती है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा, पूछा है कि unit of representative fraction in engineering drawing. तो इंजीनियरिंग ड्राइंग के अंदर आपका जो आर एफ का जो यूनिट होता है वो आपका यूनिट लेस होता है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा option number second is the right answer होगा कि इसकी किसी प्रकार की यूनिट नहीं होती है, ये आपका यूनिट लेस होता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका रिमोट सेंसर से क्वेश्चन है, जिसको हम लोग फोटोग्रामेट्री भी कहते हैं, कि जिसको हम लोग नहीं पढ़ते हैं पर वहाँ से क्वेश्चन आपका एग्जाम में एक दो क्वेश्चन बन जाते हैं। तो हम नहीं चाहते कि हम किसी भी टॉपिक को छोड़ के जाएँ। The term used to collect the information about an object and a place without physical contact is called as. Option number एक मॉड्यूलेशन, ऑप्शन नंबर दो कम्युनिकेशन, ऑप्शन नंबर तीन एम्पलीफिकेशन, ऑप्शन नंबर चार आपका रिमोट सेंसिंग। तो इस क्वेश्चन को ध्यान रखना है आपको क्योंकि हम लोग रिमोट सेंसिंग वगैरह उतना पढ़ते नहीं हैं, पर क्वेश्चन बन जाता है तो क्यों हम लोग उसको छोड़ के आएँ। तो देख लेते हैं इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा रिमोट सेंसिंग। इसमें कह क्या रहा है, कह रहा है कि अगर हम किसी प्रकार के ऑब्जेक्ट की किसी प्लेस पर बिना फिजिकल कांटेक्ट किए बिना, मतलब बिना फिजिकल कांटेक्ट के, विथआउट फिजिकल कांटेक्ट अगर हम किसी प्रकार के इंफॉर्मेशन को, किसी ऑब्जेक्ट के इंफॉर्मेशन को हम लोग जुटा रहे हैं या उसको कलेक्ट कर रहे हैं, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको हम लोग कहते हैं रिमोट सेंसिंग कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? रिमोट सेंसिंग उसको हम लोग कहते हैं। तो इस बात को ध्यान रखना। आगे पढ़ लेते हैं इसके बारे में डिटेल से कि remote sensing is the acquisition of information about an object or phenomena without making physical contact with the object and this contrast is onsite observation. मतलब रिमोट सेंसिंग के बारे में यहाँ डेफिनेशन दे रखा है कि रिमोट सेंसिंग क्या होता है, बिना फिजिकल कांटेक्ट के हम किसी ऑब्जेक्ट की स्थिति को दिखाना, वही हमारा क्या कहता है, रिमोट सेंसिंग कहलाता है। It use use numerous field including geography, land surveying and most earth science discipline, for example hydrology, ecology, meteorology और ओशिनोग्राफी और ग्लेशियोलॉजी और जियोलॉजी। इन सभी चीज़ों में इसका यूज हम लोग करते हैं। कौन-कौन से ऐसे कंपोनेंट होते हैं जो कि रिमोट सेंसिंग में यूज होते हैं? ऑप्शन नंबर एक एनर्जी सोर्स होता है जो कि इल्यूमिनेशन के तरीके से होता है, इंटरेक्शन विद द टारगेट होता है, recording of energy with the sensor होता है, ट्रांसमिशन रिसेप्शन एंड प्रोसेसिंग होता है और इंटरप्रिटेशन एंड एनालिसिस होता है। तो ये चार पाँच छः इसके मतलब जो है कंपोनेंट हैं। तो इसको आगे से ध्यान रखना है कि विथआउट फिजिकल कांटेक्ट जो हमारा होता है वो हमारा रिमोट सेंसिंग के तरीके से हम लोग करते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका है सेंसिटिविटी ऑफ लेवल ट्यूब। तो इस क्वेश्चन को करने से पहले हम कुछ चीज़ें जान लेते हैं कि लेवल ट्यूब की जो सेंसिटिविटी होती है उनमें क्या रिलेशन होता है। तो यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे सेंसिटिविटी ऑफ लेवल ट्यूब के बारे में। तो है कि the sensitivity of a level tube is the angle in second subtended at the center by an arc of the level tube equal to one division of the tube. The sensitivity of level tube can be increased by. तो जो सेंसिटिविटी होती है, सेंसिटिविटी होती क्या है, ये इस प्रकार का आपका एक लेवल ट्यूब होता है और यहाँ बीच में जो बुलबुला होता है, तो हम लोग क्या करते हैं, किसी भी जब हम लोग सर्वेइंग कार करते हैं तो कभी वो प्लेन टेबल का हमको अगर करना है या आपने अगर डम्पी लेवल किया होगा या थियोडोलाइट आपने यूज किया होगा, उसमें देखो एक डंप उसमें उसमें एक बबल ट्यूब लगा होता है, तो उसके थ्रू हम लोग क्या करते हैं, उसको सेंटरिंग करते हैं। तो वैसे ही यहाँ पे जो लेवल ट्यूब होता है इसका यूज किया जाता है लेवलिंग वगैरह में।
कि हमारा प्लेन टेबल लेवल है या नहीं है। और सेंटरिंग करने में थियोडोलाइट में तो आपने देखा होगा हम लोग बबल बबल को क्या करते हैं, जो है घुमाते रहते हैं, फिर वो बीच सेंटर पे आता है। तो वही चीज़ है कि सेंसिटिविटी मतलब कितना अधिक संवेदनशील है, कितना अधिक वो काम करने में कितना अधिक क्रियाशील है, मतलब जितना जरा सा हम लोग घुमाते कभी कभी देखो बहुत तेज़ बबल ट्यूब भाग जाता है। तो आपने उसको गौर करना है और यहाँ पे इसको समझना है बातों को कि increasing the length of level tube, अगर लेवल ट्यूब की लेंथ को हम लोग बढ़ा देंगे तो सेंसिटिविटी आपकी क्या हो जाएगी, इंक्रीज कर जाएगी। Increasing the diameter of the tube, अगर डायमीटर ऑफ द ट्यूब आपने देखा होगा कुछ इस तरीके से ऐसे होता है लंबा सा, और उसमें डायमीटर के अंदर कुछ लिक्विड भरा होता है, उसके अंदर वो बबल मूव करता है। तो increasing the diameter of the tube, increasing the internal radius of the level tube, इससे भी इंक्रीज कर जाता है। अब देखो इन ती-, तीन बातों से इंक्रीज करता है, लेकिन अगर हम लोग विस्कोसिटी ऑफ द लिक्विड को डिक्रीज कर दें, जो हम लोग ट्यूब के अंदर लिक्विड यूज कर रहे हैं, अगर हम लोग उसकी विस्कोसिटी को डिक्रीज कर दें तो उसकी सेंसिटिविटी क्या हो, इंक्रीज कर जाएगी। Decreasing the roughness of the wall of the level tube, अगर उसके रफनेस ऑफ द वॉल को डिक्रीज कर दें तब भी आपकी sensitivity of level tube increase कर जाएगी। देखो ये वाला ऑप्शन जो कह रहा है चौथा ऑप्शन कि decreasing the viscosity of the liquid. अच्छा विस्कोसिटी मतलब क्या होता है पता है आपको, कोहेशन या श्यानता। तो अगर कोई चीज़ ज़्यादा विस्कस होगा, जैसे आप मरकरी लीजिए और आप लीजिए ऑयल या पानी ले लीजिए, अगर मरकरी को किसी ट्यूब में आप भर दीजिए और उसके बाद उसमें अगर मूवमेंट कराओगे तो क्या मूवमेंट उसमें बहुत जल्दी जल्दी होगा कि धीरे धीरे होगा? बहुत धीरे धीरे होगा, मतलब बिल्कुल कह दीजिए कि होगा ही नहीं मूवमेंट, दिखेगा ही नहीं। अगर वही वाट पानी ले लीजिए और पानी में उसको मूव कराइए, देखो कितने देर मूव कर रहे हैं। तो वही कह रहा है अगर विस्कोसिटी ऑफ द लिक्विड को हम लोग घटा दें, मतलब जो जैसे ईथर वगैरह उसमें भरा जाता है तो उसमें बबल बन जाता है, तो जो बबल के अंदर जो लिक्विड भरा होता है अगर उस लिक्विड की विस्कोसिटी को हम लोग घटा देंगे तो उससे जो सेंसिटिविटी निकल के आएगी वो क्या हो जाएगी, उसकी बढ़ जाएगी। तो वही बात कह रहा था। इस क्वेश्चन को आपने इतना समझ लिया, तो अब यहाँ पे बताना है कि कौन सा करेक्ट रिलेशनशिप है regarding the sensitivity of level tube. तो पहला इसने ऑप्शन कहा है कि larger the length less is sensitiveness, मतलब अगर जो लेवल ट्यूब की लेंथ है, लेवल ट्यूब की जो लेंथ है, अगर हम लोग उसको लार्जर करेंगे तो उसकी सेंसिटिविटी क्या लेस हो जाएगी। बहुत ही घोर पाप गलत बात है। यहाँ पे देखो साफ साफ लिखा है increasing the length of the level tube, अगर लेंथ ऑफ लेवल ट्यूब को आप बढ़ाओगे तो उसकी क्या होगी, इंक्रीजिंग कर जाएगी, तो ये पहला तो गलत हो जाएगा। Greater the viscosity more is sensitive, अब ये कह रहे हैं कि विस्कोसिटी बहुत ज़्यादा होगी लेवल ट्यूब के अंदर जो हमारा जो लिक्विड भरा होता है, अगर उसकी सेंसिटिविटी, अगर विस्कोसिटी ज़्यादा होगी तो वो मोर सेंसिटिव होगा। अगर भैया विस्कोसिटी ज़्यादा होगी तो वो विस्कोसिटी ज़्यादा होने पर ये जो बबल होगा बहुत धूरू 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 स्लो करेगा, मतलब मूव कर ही नहीं पाएगा। तो जब मूव कर ही नहीं पाएगा तो उसकी सेंसिटिविटी कैसी थी, ये भी बात गलत हो जाती है।
अगला है कि lesser the viscosity more sensitive. हाँ ये बात है, अगर इसकी विस्कोसिटी सपोज मान लो यहाँ पे आपने एक दो ट्यूब लिया, एक ट्यूब ने अपने मरकरी को भर दिया और एक में अपने को पानी को भर दिया। अब मूव कराओ तो मरकरी मूव करेगी ज़्यादा कि वाटर मूव करेगा, तो वाटर ज़्यादा मूव करेगा, मरकरी कम मूव करेगा। तो मतलब विस्कोसिटी जितनी कम होगी उतनी अधिक फ्रीक्वेंटली मूव कर पाएगा। सपोज आपने थियोडोलाइट एज्यूम किया होगा तो उसमें जो बबल ट्यूब भरा होता है, हम लोग जब तीन पाद को जो फुट स्क्रू होता है उसको जब हम लोग मूव कराते हैं तो देखो वो जो उसमें बबल होता है मूव करता है। अगर वही मरकरी या कोई ऐसा कोई हैवी लिक्विड भरा होता जो मूव कर ही नहीं पाता, बहुत स्लो स्लो मूव करता, हम लोग पूरा पूरा नट का नट का खोल के बाहर रख देते तभी तला वो मूव ना कर पाता। तो वही बात यहाँ समझना है। Greater the smoothness lesser the sensitive. Smoothness मतलब क्या हो गया, अगर उसकी स्मूथनेस ज़्यादा होगी, उसके जो अंदर के सरफेस होंगे ज़्यादा स्मूथ होगा, ज़्यादा तेज़ मूव करेगा वो बबल। अगर स्मूथनेस में रफनेस ज़्यादा होगी तो कहाँ कम कर गया, तो यही बात गलत हो जाती है। तो यहाँ पे ये ऑप्शन नंबर जो तीसरी बात कहा है बिल्कुल सही करेक्ट रिलेशनशिप है कि विस्कोसिटी जितनी ज़्यादा कम से कम होगी उसकी सेंसिटिविटी उतनी ही ज़्यादा निकल के आएगी। तो इस बात को बिल्कुल ध्यान रखना है। यहाँ से क्वेश्चन बनता है, लोगों में बहुत कन्फ्यूजन होता है इस बात को लेकर के, तो आपको इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है और जो है इसका स्क्रीनशॉट लेने के बाद इसको जो है याद कर लेना है। यहाँ से क्वेश्चन आपका बनता है भाई साहब, ज़रूर बनता है क्वेश्चन आपका, तो इस बात को बिल्कुल ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपका है कि which type of sensor use the man made source of energy for data collection. तो इसको ध्यान रखना है, इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा रडार होगा, क्योंकि जो रडार आपका होता है वो आपका मैन मेड सोर्स होता है जो कि डाटा कलेक्शन के लिए यूज किया जाता है। तो इस बात को ध्यान रखना है। यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि दो प्रकार के आपके रिमोट सेंसिंग, ये आपका रिमोट सेंसर से संबंधित चीज़ें हैं, इस आपको अगर पढ़ना चाहें आप इसको पढ़ सकते हैं। तो ये हो गई आपका ये, तो फोटोग्रामेट्रिक क्वेश्चन था, हमने डिस्कस कर लिया है। आगे और भी क्वेश्चन आपके हैं तो इनको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। सर हाईवे वगैरह के क्वेश्चन हैं तो इनको हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आपको बताना है कि वीडियो कैसी लगी और क्लास कैसी समझ में आई, अच्छी लगी या नहीं अच्छी लगी, जरूर कमेंट बॉक्स में बताना है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, जय भारत।